हेलो बच्चो कैसे हैं आप लोग आशा करती हूं कि आप सभी अच्छे होंगे बच्चो शुरू करते हैं आज का अध्याय विराम चिन हिंदी व्याकरण में विराम जिन क्या है आईए जाने तो बच्चो जैसा कि आप जानते हैं कि भाशा के माध्यम से मनुश्य अपने विचारों की अभिव्यक्ति करता है कभी कभी बोलते समय वक्ता अपनी बात को स्पष्ट करने के लिए शन भर के लिए रुखता है और फिर अपनी बात पूरी करता है सांस लेने के लिए वे थोड़ा सा रुक कर आगे बात जारे रखता है इस परकार भावो को स्पष्ट करने के लिए रुकने को ही विराम कहते हैं विराम का मतलब ही होता है रुकना यानि आराम करना बच्चों लिखते समय विराम का बोध कराने के लिए विशेश प्रकार के चिन्हों का प्रयोग किया जाता है व्याकरण में ये चिन ही विराम चिन कहलाते हैं भाशा के लिखित रूप में रुकने अथवा टहरने की प्रक्रिया को स्पष्ट करने के लिए जिन चिन्हों का लिखते समें हमें थोड़ा सा विराम करना चाहिए ताकि हमारा वाक के सपश्ट रूप से दूसरों को समझाए तो इन Chili विराम्-, किन्हों का हम वाक्यों में प्रयूप करते हैं भाशा को बोलते अथ्वा लिखते समें विराम लेना बहुत ही जरूरी हो जाता है क्योंकि कई बार उचित स्थान पर विराम न लेने के कारण अर्त का अनर्थ हो जाता है जैसे कि दिव्या धहरादून चली गई सामाने सूचना थी दिव्या दहरादून चली गई प्रशनवाचक दिव्या दहरादून चली गई आश्चर्य का भाव तो बच्चों यहां पर वाकिय एक ही था कि दिव्या दहरादून चली गई लेकिन उनको बोलने के तरीके अलग-अलग थे जिन से उनके विराम चिन भाषा को अधिक स्पष्ट एवं अर्थ पूर्ण बनाने में सहयक होते हैं इसे भी समझिये बच्चों की आपने देखा वाक्य के अंत में लगे चिन्हों के कारण इनके अर्थ में अंतर्ष प्रष्ठ हो रहा है जबकि वाक्य रूप और संराचना की धृष्ट वाचक चिन विसमयादी बोधक चिन योजक चिन निर्देशक चिन उद्धरन चिन कोष्टक लागफ चिन और तुरुटी पूरक चिन तो आईए एक के करके सभी विराम चिन के बारे में जाने सबसे पहला है पून विराम तो बच्चों सामान्य कथन वाले वाक्यों की समा अपती पर पून विराम चिन यानि एक खड़ी पाई के रूप में लगाया जाता है जैसे की माता और मात्र भूमी स्वर्ग से बढ़ कर होती हैं मेरा नाम साक्षी कौशिक है तो बच्चों यहाँ पर वाक्य पूरा हो गया है और वाक्य पूरा होने के बाद हम खड़ी प पर्णन करते हैं तो उन्हें अलग-अलग करने अत्वा वाक्य में थोड़ी देर रुखने के लिए अलप विराम चिन का प्रियोग किया जाता है इसे अंग्रेजी में कौमा भी कहते हैं अलप विराम चिन निमलिकी स्थियों में प्रियोग किया जाता है जैसे एक ही प्रक तो एक ही प्रकार के दो या दो से अधिक शब्दों को जब हम पदबंद करते हैं उन्हें अलग करते हैं तब हम अर्ध विराम लगाते हैं संबोधन शब्द के बाद जैसे अनिरुद अब आए हो बच्चो चलो खाना खालो तीसरा उद्धरन चिन से पहले जैसे अध्यापक ने कहा बच्चो प्रश्न पत्र बहुत ध्यान से हल करो दादा जी ने कहा नवरात्रों में हम वैश्नो देवी चलेंगे समवाद के समय में हाँ या नहीं के पश्चात जैसे की दिनेश महेश क्या कल तुम पोलियो रेली में जाओगे महेश नहीं मैं कल पोलियो रेली में कि जाओंगा द्यापक राकेश क्या समच्छाइब करते हैं तो यह नहीं के बाद भी हम अर्द विराम लगाते हैं समुच्चे वोधक अव्यकर लोब होने पर जैसे हम जल्क आ जाते फजान्द ट्रेन लेठ हो गई समज में नहीं आता यह किस की कर्तूत हैं संबंद बोदक अव्यका लोप होने पर भी जैसे जितना चाहो ले लो जो परिश्रम करेगा अवश्य सफल होगा तो बच्चो इस प्रकार हम अल्प विराम का प्रियोग करते हैं तीसरा है अर्ध विराम जहां अल्प विराम से कुछ अधिक और पूर्ण विराम से थोड़ा बने यहीं सम्मान मिलता है अपूर्ण विराम जहां वाक्य पूरा नहीं होता बलकि किसी वस्तु अथ्वा विश्य के बारे में बताया जाता है वहां अपूर्ण विराम चिन का प्रियोग होता है जैसे श्री कृष्ण के अनिक नाम है, मुहन, गोपाल, गिर्धरादी, भारत के प्रमुक चार महानगर है, मुंबई, कोलकाता, चेन, नई और दिल्ली, तो यहाँ पर अपून विराम लगाते हैं प्रश्ण वाचक चिन, जिन वाक्यों का प्रयोग प्रश्ण पूछने के लिए किया जाता है, उनके अंत में प्रश्ण वाचक चिन लगाया जाता है, जैसे इतनी तेज धूप में क्यों घूम रही हो, और लगाया प्रश्ण वाचक चिन, तुमने ये क्या कर डाला, और विष्मियादी बोधक्चिन हर्श ग्रणा आश्र आदी मनोभावों को प्रकट करने के लिए इस चिन का प्रयोग किया जाता है जैसे वाह कितना सुन्दर दृष्ष है तो यहां पर हर्ष प्रकट किया छी कितनी गंदगी है यहां ग्रणा अरे तुम कब आई आश्र ओह यह विष्मियादी बोधक्चिन का प्रयोग किया जाता है जैसे उपस्तित मनोभावों बड़े हर्ष का विशे है कि आपने यह कारे आरम किया है वीर सैनी को आज हमारी परिक्षा की घड़ी है क्योंकि शत्रूने हमें ललका रहा है जब किसी को सामाने रूप से बुलाना हो वहा अल्प विराम लेकिन जब दूर से यह क्रोध आधी के प्रकट करते हुए बुलाना हो तब वहां विश्मियादी बोधक्चिन का प्रयोग किया जाता है जैसे कि समेध्ड उधर बैठो तो यह सामाने रूप से समेध्थ उधर जाकर बैठो क्रोध प्रकट करना तो व प्रियोग किया जाता है इसे विभाजक चिन भी कहते हैं जैसे चलते बार बार उठते उठते आदी मात पिता छोटा बड़ा दाल भात सुक दुक आदी तो ये हमारे योजक चिन है योजक मतलब डैश निर्देशक चिन किसी कथन विवरन उधारन सूचना अथवा निर्दे देने के बाद इस चिन का प्रियोग किया जाता है जैसे तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा शुबाश चंद्र बोस तो ये कथन था निमलिखित में से किसी एक विशे पर अनूछेद लिखिए दिल्ली और मैट्रो बरसात की एक रात और विज्यापन ये एक निर्देश था हमारे राष्ट्रे पर हैं गर्तंत्र दिवस सुतंत्रता दिवस गांधी जंतियादी ये एक उधारण है तो बच्चों यहां पर हम निर्देशक चिन का प्रियोग करते हैं आगे है उद्धरण चिन उद्धरण चिन बच्चों दो प्रकार के होते हैं एक हरा उद्धरण चिन और दोहरा उद्धरण चिन एक हरा उद्धरण चिन यानि कि किसी विशेश व्यक्ति ग्रंत उपनाम समाचार पत्र पत्रिका आधी के नाम लिखते समय एक हरा उद्धरण चिन का प्रियोग किया जाता है दोहरा किसी के द्वारा कहे गए कथन को उसी रूप में लिखते समय दोहरे उध्रन चिन का प्रियोग किया जाता है जैसे गांदी जी ने कहा करो या मरो रानी लक्ष्मी भाई ने कहा मैं अपनी जहांसी नहीं दूंगी तो यहां पर विशेश व्यक्ति के द्वारा कही गई कथन को यानि कि उनके बारे में जो उन्होंने कुछ बोला उसको लिखने के लिए दोहरा उधरन्चिन का प्रियोग करते हैं कोश्ठक वाक्य के मध्य आय शब्दो अथवा पदो का अर्थ स्पष्ट करने के लिए कोश्ठक का प्रियोग किया जाता है जैसे निरंतर यानि लगातार और लगाया कोश्ठक चिन अध्यन से ही सफलता प्राप्त कर सकते हो भवन निर्मान, सामगरी, कोश्टक चिन लगाया और लिखा इड, सिमेंट, लोहा, कंक्रीट बहुत महंगी हो गई है तो कोश्टक चिन याने की ब्रैकेट लाघवचिन, बड़े तथा प्रसिद शब्दों को संशिप्त रूप में लिखने के लिए लाघवचिन का पर्योक किया जाता है जैसे डाक्टर को हम डाक्टर और वहां पर हम छोटे रूप में डाक्टर को लिख देते हैं प्रोफेसर को प्रोव, सम्वत को संग, ईस्वी को ई, पुलिंग पू, सायुक्त राष्टंग, सरा संग, पंडित प, स्वर्गिय स्व, तो बच्चो बड़े शब्द को हम संख्षिप्ट यानि छोटे रूप में लिखते हैं और उसके लिए हम लाघव चिन लगा देते हैं त्रूटी पूरक चिन यानि कि लिखते समय वाके में कोई अंश अगर छूट जाए तो इस पर चिन का प्रयोग करके छूटे हुए अंश को लिख देते हैं जैसे चलो जो भी हुआ अब यहाँ पर अच्छा लिखना भूल गए तो अच्छा लिखने के लिए हमने त्रूटी पूरक चिन का प्रयोग करा और वाके को पूरा किया कि चलो जो भी हुआ अच्छा ही हुआ समय रहते सुधर जाओ तो अच्छा है तुम तो आजकल इद का चांद हो गए हो क्या आपकी कख्षा में कोई नया छात्रा आया है तो जब बच्चो वाक्य में कोई शब्द रह जाता है और हमें उसे लिखना होता है तो हम त्रूटी पूरक चिन का प्रयोग करते हैं तो ये थे हमारे कुछ विराम चिन आये दोराएं भाषा के लिखित रूप में रुकने अथवा ठहरने की प्रक्रिया को स्पष्ट करने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उन्हें विराम चिन कहते हैं पून विराम अल्प विराम अर्ध विराम अपून विराम प्रश्ण वाचक चिन विस्मे आदी बोधक चिन निरदेशक चिन उध्धरन चिन कोश्टक लाघव चिन तुरुटी पूरक चिन तो बच्चों आशा करती हूं कि आपको यह अध्याय समझा गया होगा इसका झाल, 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 झाल.